असलाम अलेकुम, आज हम PHP and MySQL में जो चीज़े देखेंगे वो हैं, सबसे पहले हम database जैसे हमने create किया था, उसे को further लेके चलेंगे, और MySQL query को जो हमने इसका function देखा था, उसको देखेंगे, किस तरह से, इसकी statement को किस तरह हम execute कर सकते हैं, insert की query देखेंगे, कि select, update, delete, इन सबकी queries, देखेंगे, किस तरह से हम data को manipulate कर सकते हैं, इन queries को use करते हुए अपने database के अंदर, सबसे पहले जो हमने database create किया था, demo underscore db का, उसी के अंदर हम new एक table create करेंगे, यह हमारे पास एक php my admin है, इस php my admin के अंदर हम लोग यहां पे हमारे पास database का demo underscore db, यहां पे अब हम एक new table create करेंगे, demo underscore user और उसके अंदर हम six columns रखेंगे, अब इन columns के अंदर हम क्या क्या करेंगे कि सबसे पहले हम id, name, email, city, gender, age, अब इन database की types के बारे में हम सबसे पहले हम देखेंगे id, जो हमारे पास होगा integer होगा और इसकी length हम लोग रिख लेते हैं 255, name हमारे पास हमेशा strings होती है, तो हम alphabets पर आसकती हैं तो हम उसके अंदर watchar रिख देंगे, और इसकी length 100 रख ली, email id हमारे पास कुछ भी special characters आ सकते हैं तो इसके अंदर watchar और इसकी length हमने 150 रख दी, हमारे पास city भी watchar होगा, उसके length भी 100, gender भी हमारे पास limited values होती हैं जैसे या तो male हो सकता है या male, तो हम इसके लिए हम इसको e-num रख लेते हैं, e-num के अंदर हम लोग 2 relevant values, male या female possible values हैं तो हम ये रख लेते हैं, इसके बाद हमारे पास age है, तो वो भी integer होगी, तो उसके लिए हम value रख लेते हैं, यहां पर 10 रखती हैं, यहां पर अब हम मारे पास जो id है उसको हम ऐसा primary की use करेंगे, तो index के अंदर हम primary की लिखेंगे और यहां पर auto incremental होगा, इसको हम save कर लेंगे, यह हमारे पास आगे table create हो चुका है, demo user का, और यहां पर हम उसका एक structure देख सकते हैं, कि उसकी जो भी columns हैं, वो हमारे पास, वो आ रही है, types आ रही है, उनकी length क्या है, primary की, वो भी सब कुछ यहां पर mention हो रहा है, कि जो हमारे पास id का hold है, वो हमारे पास key name primary है, incremental है, auto incremental है, यह सब चीज़े हमें यहां पर show हो रही हैं, इसके बाद हमने यह देखना है, कि हमारी जो www directory है, उसमें एक new file create करेंगे, इसके बाद हमने यह देखना है, कि हमारे जो www directory है, उसमें एक new file क्रिएट करेंगे, लेक्चर 11 के नाम से हमने वो directory बना ली है, उसके अंदर एक हम new file बनाएंगे, index.php के नाम से, और इस file के अंदर हम अपना यहां पर काम स्टार्ट कर देंगे, तो सबसे पहले हमने जो query देखनी है, वो है insert की query, कैसे हम इसको insert कर सकते हैं कि उसके name mysqli query का function यूज करेंगे, यह function जो है, यहां पर इसका syntax क्या होता है, कि mysqli underscore query, और दो हमारे पास argument पास होते हैं यहां पर, पहला argument होता है, हमारा database connection का, और जो दूसरा होगा, argument फो हमापा query होगी, जो भी हमने कोई randomly उसमें, दूसरे argument में हम पास कर सकते हैं उसको, जो हमारे mysqli query का function है, यह return करता है, three different types की पहर भी उस, यह depend करती है कि हमने उसको argument में क्यारता दिया था, और वो उसी की base में चीज return करेगा, और हमारे यह तीन possibilities होती है, सबसे पहले होता है कि कोई भी SQL statement जो हमने दी थी, वो अगर कहीं reject हो रही है या result return नहीं कर रही, तो सिब से पहले सिर्फ true और false की जो वापा values होंगी वो ही return होगी, अगर हमने create data और create table की statement दी है, तो हमने query को हमने यह input दी है, तो हमारे पास सिर्फ false यह true ही return करेगा, इसके लावा कुछ भी return नहीं करेगा, अगर हमने कोई ऐसी statement लिखती है यहां पे, जो हमें कोई data return कर रही है, या जैसा कि हमने कोई MI SQLI की query लगाई थी, तो data बहां से लाकर देती हैं वो हमें, तो हमें जो data वो return करती है, वो true या false नहीं देगी बलकि result pointer देगी, जो query के result pointers होंगे वो हमें return कर रही होगी, तीसरी जो हमारे पास possibility है वो यह है, कि हमारे जो मैं SQLI की query है, वो हमारे पास arguments अपने देने होते हैं वो fail हो जाते हैं, या हमने जो query लगाई है वो fail हो गई है, तो वो just false का हमारे पास data return करेगी, इसके इलाबा हमारे पास कुछ भी return नहीं होगा, यह further हमारे पास PHP के functions हैं जिसमे data retrieble के लिए use होते हैं, सबसे पहले हम देखते हैं अपना एक form करेट कर लेते हैं ताके हम इस तरह insert की query को देख सकें, कि यह query किस तरह से काम करती है, हम simple एक form बनाएंगे, method उसका post दिख लेंगे, जब करने पास के मैं, जब कर मैं आएंगे, हम अव्यां को एक आएंगे, काम का एक, भी बनाएंगे, यह हम देख लेंगे, पर हम input ले रहे हैं उसका name लिखतेंगे text की type name में लिखतेंगे name ही आ जाएगा इसका second जो हम उससे लेंगे वो होगी इसकी email ID type उसकी हम email रख लेंगे और name में email third पर हम उसकी name, email, city, gender जो हम ने यहां पर सब कुछ लिखा था वो हम यहां पर city और gender लिख लेंगे यहां पर हमारे पास type हम आ जाएगी text and name city gender जो हम ले रहे हैं उसको हम उसकी type हम रखेंगे radio बटन name में gender और इसकी value में हम लिखेंगे male second हम लिखेंगे female इसकी भी input type रेडियो और name इसका लिखेंगे gender name दोनों का सेम रखना है क्योंकि यह radio है value में हम female लिखेंगे उसके बाद हमने age लिखनी है इसकी input type हम text ही रखेंगे इसका name age और इसके बाद सबसे important चीज जो होती है form में वो submit का button अगर यह submit का button नहीं होगा तो जो भी हम form में data enter करेंगे वो आगे transfer किस तरह होगा type हम इसके submit रखनी है और इसको हम save कर लेंगे save करके हम इसको देखते हैं किस तरह से यह हमें show हो रहा है local host पर जाके हम इसको देखते हैं तो यह हमारा form कुछ इस तरह से नजर आ रहा है कि इसके बाद से हमने जो करना है वो यह है कि जो भी हमारे पास data आ रहा है उसको हमने PHP में show कराना है PHP में लाने के बाद हमने उसको database में उसको accept कराना है तो सबसे पहले हम यह देखते हैं कि हमारे पास जो data आ रहा है वो PHP में ही variables में save करना है अगर dollar underscore post आ रही है अगर इसका submit आ रहा है अरे में कि जो form आवा submit हो रहा है तो जो भी हमने code लिखना है वो इसी के अंदर लिखना है यहाँ पर हमने जो भी code जो आ रहा होगा वो होगा जो हमने form के submit होने पर form को execute करना है और वो code हमने यहाँ पर लिख देना है तो सबसे पहले हमने name के variable को यूज करते हुए dollar post name को save कर लेना है email में हमने email आ जाएगा city में city आ जाएगा और जेंडर में हमारे पास जेंडर आ जाएगा और उसके पास age के variable में हमारे पास age को save कर लेना है और यह मरपा एक्स्ट्रा है तो हमने इसको delete कर दिया अब यहां पर हमने क्या करना है सबसे पहले हमारे जो database का connection है वो बनाना है हमने जो भी database का connection था जो हमने पहले पहले बनाया था वो क्या था कि हमने mysqli की class को यूज करते हुए वो इसको connection को बनाया था आज हम यूज करेंगे वो हम इस class को यूज की connection को यूज करते हुए एक connection बनाएंगे अब हम dollar connection is equal to mysqli connect और इसके अंदर हम वही जो parameter जो हम पास करेंगे जो हमने पहले देखा था जो हमने सबसे पहले देखा था host उसमें हमने local host आ जाएगा उसके बाद हमारे पास user यूजर जो हमारे पास default आ जाएगा root ही होता है और जो आपा password होता है वो empty होता है blank उसके बाद हमारे पास जो database होती है database जो हमने रखा था वो था demo underscore db तो यह हमारे पास एक connection बन गया है हमने mysqli के through एक data connection का connection बना लिया है अब हमारे जो connection जो है वो successful है भी या नहीं हमने यह चेक करना है उसके लिए हमने if की condition लगानी पड़ेगी और उसके अंदर चेक करना पड़ेगा if mysqli connect error अगर mysqli connection का कोई error आ रहा है तो हमने क्या करना है e को करना है connection failed और connection हमने बताना कि क्यों fail हुआ है उसकी reason जो आ रही होगी वो if के through हमारे पास आ रही होगी mysqli connect error और अगर यह हमारे पास ऐसा नहीं है हमारा connection जो है वो successful हो जाता है तो हमने क्या शोकरा देना है connection okay अब हम इसको चेक कर लेते हैं कि हमारा connection जो है वो okay है पी या नहीं है पेज का हम refresh करेंगे ना तो हमारे पास कोई error शो हुआ है ना ही हमारे पास successful message शो हुआ है तो हम देखते हैं कि मिस्टेक हम से यह हो रही है कि हमने इस code को इस if के condition से बाहर रखना है क्यूंकि यह जो code है वो अगर block of code इस if के condition के अंदर है वो execute तब होगा जब हमारा form सब्मिट होगा हमने form सब्मिट नहीं किया और हम बगार सब्मिट के चेक कर रहे हैं तो यह code हमें इसके condition से बाहर रखना होगा तो हम इसे बाहर रखके चलाना होगा अब हम रीफ्रेश करेंगे तो हमारे पास कनेक्शन okay का message आ गया है कि हम आपर जो database का connection है वो successful हो चुका है तो जब हमारा connection successful हो चुका है तब हम यहां पर insert की कोई भी query लगा सकते हैं और बना के देख लेते हैं कि क्या वो भी हमारे पर successful होती है या नहीं dollar insert query is equal to सबसे पहले हम कोई भी अपनी कुछ पिल्ख लेते हैं और पास में हम इसको पास कर देंगे mysqli underscore query के function में सबसे पहले insert की query का जो syntax हमाया पर insert into हमारे table का name आएगा हमारे table का name है demo underscore user तो यहां पर हम demo underscore user लिख लेंगे और इसके बाद यह parenthesis यहां पर हम सब हम अपर columns आजाएंगे इसके बाद हम पर यहां पर values का code आएगा और in parenthesis में सब values आएंगी जो भी उस column में हमने values save करानी है वो हम यहां पर सब कुछ लिख लेंगे सबसे पहले हमारे पास जो columns है आईडी का है क्योंकि वो auto incremental है तो हम वो insert कराने की ज़रत नहीं है वो खुद बो खुद हो जाएगा अगर हमने insert कराना है वो है name उसके बाद comma space second column हमारे पास जो है वो है email comma space उसके बाद हमारे थर्ड column जो है वो है city comma space उसके बाद हमारे पास जो next है वो है gender comma space और पिर है last में age एक दफ़ा चेक कर लेते कि हमारे पास यही सब कुछ है यह कोशिश किया करें कि जो भी आपके पास table के अंदर जो columns के name रखे हैं वो ही आप अपने form में अपनी inputs के name वही रखें ताके बाद में आपको mapping करने में easy हो और आपके लिए और असानी हो जाए यह यहां पर हम single course में values देंगे जिसमें वापस आजगो dollar name उसके बाद comma फिर से single code देंगे dollar email single course double course और इसके बाद हम connection के लिए dots फिर इसके बाद dollar city dollar gender और सबसे end पर हमार पास dollar age अब हमने mysqli query इसमें हमने जो connection है हमारा हमने सबसे पहले उस argument को रखना है dollar और उसके बाद जो हमारे पास query है insert की यह हम यहां पर argument में दे देंगे इसको हम save कर लेंगे उसके बाद हम अपने form पर जाएंगे यहां पर हम अपना data एंटर करेंगे अली email लिखेंगे यहां पर अली एड एकस वाई जी डॉट कॉम city को यह इंपुट करेंगे मुलतान gender male और female है हमारे पास तो हम male पर क्लिक करेंगे age में हम 22 years रखतेंगे उसके बाद हम इसको submit करा देंगे और फिर यह आप हमारे पास देखते हैं कि यहाप हमारे पास सारा information आ गई है पास सही काम कर रही है तो हम यह सब कुछ यहाँ पर show हो जाएगा अगर हम एक और data एंटर करकी देख लेते हैं नासर यहाँ पर हम उसका email लिख देंगे at gmail.com city lahore लिख लेते हैं gender हम male लिख लेते हैं और age में हम 30 years लिख लेते हैं उसके बाद हम इसको submit करा देंगे तो browse किया इसको हमने तो हमारे पास देखे आपने यहाँ पर दो रोज आगी हमारे पास अब हमें देखना है कि हम select की query को किस तरह से walk करा सकते हैं यह तो insert की query है इसको हम यहाँ पर फिलहाल के लिए हम इसको comment कर देंगे और यहाँ पर dollar select carry equals select from जो भी हमारे टेबल है हम उस टेबल का नाम लिख देंगे जो के हमारे पास demo underscore user है यहाँ पर हमारे पास अब यह थोड़ा डिफ्रण्च हो जाएगा क्योंकि हमने insert कर लिया है data और हमने इस data को show भी करवाना है तो हम इसको show कैसे करवाएंगे इसको हम लिखेंगे एक if के condition में कि हमारे पास जो data है वो return हो रहा है कुछ हमें मिल भी रहा है यहाँ पर कोई error आ रहा है हमारे पास तो यहाँ पर हम dollar result equals एक हमारे पास function होता है जो के जो भी हमारे पास rows आ रही होती है select करने के लिए उन rows को count करके हमें number of rows बता देता है उसको हम किस तरह से use करते हैं यहाँ पर अब हमने यहाँ पर देखना है हमें कितनी rows मिल रही है यहाँ पर देखना है यह हमने इसको यहाँ पर देना है इसको हमने save करना है और फिर browse में जाके चेक करना है कि हमें क्या return होता है हमें हमने select की query pass करनी इंसर्ट की नहीं इसलिए अगर कोई error आ रहा है और वह हमें हमेशों नहीं हो रहा तो उसके लिए MySQLi के कुछ जो बापर रिपोर्टिंग्स हैं वह हमें on करनी परती है और वह कौन सी है कनेक्शन से पहले हमने एक line add करनी होती है MySQLi report और इसमें हमने यह दो parameter पास कराने होते हैं इसको हम save कर देंगे और फिर देखेंगे कि हमारे पास क्या error आ रहा है अब हमने क्योंके select की query लगाई है इंसाट की नहीं लगाई तो यह जो query हैं हमारे पास यह form सम्मिट की बाहर लखनी है इसको हम save कर लेंगे नमबर अफ रोज जो हमें रिटर्न हो रही है वो है टू और अगर हम अपने डाबेस में देखे तो यहां पर वह वापस टू रोज हैं हम एक new row इंसर्ट करके देखते हैं फात्मा फात्मा एड जीमेल डाट कॉम सिटी कराची जेंडर में हम फीमेल लिखतेंगे और एज में 25 लिखतेंगे इसको हमने इंजर्ट कराया तो आप देख सकतें कि आप हमारे पास 3 रोज नजर आ रही है अब आपने यह तो देख ले कि हम आपके कितना डेटर आ रहा है लेकिन जो नेक्स काम हमने वह करना करना है वह यह है कि जो हम आप जो डेटर आ रहा है वह डेटा क्या है हमारे जो यूजर्स हैं उनकी नेम्स क्या है उनकी जेंडर क्या है उनकी एज क्या है यह सब चीजे हमने देखनी है तो इसे देखने के लिए हमें यहां पर हमें डेटर को सबसे पहले सर्च करना होगा और इस डेटर को हम कुछ इस तरह सर्च कर सकते हैं हम यहां पर सबसे पहले लूप यूज़ करेंगे कि सर्च असूसियटिव का यह मतलब है कि हमारी जो असूसियटिव अर्य है हम उसको सर्च कर रहे हैं अर्य इसमें हम ने देखा कि असूसियटिव अर्य क्या होती है वो अर्य जो के झिसके индекс जो है यहां पे स्ट्रिंग आ रही होती है यहाں पे हम यूजर्स में हम इसको अब यहां पे सारा डेटा आ रहा है तो हम इसको अभी हम यहां पे उसको सिर्फ प्रिंट करा लेंगे अब इसको रिलोड कर देखें तो देखें कि हम आपस यह सारा डेटा आ रहा है यहां पर अब हम इसको प्री के टैग में रख लेते हैं ताकि अगर हम इसको देखने में आसानी हो जाए इसको हम सेव करके फिर से रिफ्रेश करेंगे तो आप देख सकते हैं कि यहां पर हमारे पास इसको हम ने रिफ्रेश किया तो यह देखें हमारे पास वन टू एंड थ्री यूजर्स का डेटा इस तरह से शोग हो गया पहला जो यूजर्स है हमारे पास उसका जो आईडीज है आईडी, नेम, इमेल, सीटी, जैंडर, एज यह हमारे पास एसोसियेटिव आरेस आ रही है कि जो भी हमारे कॉलम नेम्स है वो कीज में हमारे पास आ रहे है एक और फंक्शन होता है हमारे पास एक और जो हमारे पास फंक्शन होता है उसमें हम एसोसियेटिव की जगा पे दोनों चीज़े ले सकते हैं इंडेक्स भी और एसोसियेटिव आरेस भी उसमें हम MISQLI हमारे जह होती है हम यहां पर ऐसे array लिखते हैं और यहां पर देखते हैं हमारे पर सेम नमबर शोग हो रहे है 0 पर और ID 0 पर जो है विवो हमें बता रहा है कि ये index है जबके ID पर वो हमें बता रहा है ये है सारा कुछ में बता है name equal to early, email यह क्या है हमारे पास सबकुछ यह उसकी Associative आरेज हैं तो इस से हम हमें दोबनों चीजसे मालूम हो रहे हैं कि अगर हम यहा पर Аसूसयंटी लिखे गेंगे तो यहां पर सिर्फ Associative आरेज हमें मिलेगी अगर हम यहां पर इसके साथ कुछ और लिख देंगे तो हमें वो भी साथ में हमें रिटर्न होगी यह हमारे पर सिर्फ associative आगई है हम most of easy में ही काम करते हैं कि associative array में ही use को यूँ ही use करते हैं ताकि हमें easy हो, हमें देखने में आसानी हो अब हम ऐसा करते हैं कि हम अपनी इस आउटपुट को एक टेबल की फॉर्म में शोक रा देते हैं लूप से बाहर हमने इसको रख दिया ये हमारे पास टेबल स्टार्ट का टेग और उसके बाद हमने हमारे पास जो फॉर्स्ट है यूजर्स का आईडी जय को आईपाँ ओी यारे इसको बादो काग भगजाओ याए बाहर वे राख बाहर झाईब को वेक है ये बाहर भाहर हमने दो पाईग झाल kalau से बाहर हमने सबस्किते हैं नहो को आईबल उसके बाद यूजर्स का नेम यहां पर हमारे बस एमेल आ जाएगी उसके बाद हम सिटी लिखते हैंगे जैंडर और एज और उसके बाद हम यहां जागर एक roman का वाद हमारे जाग्ट जर्माड़ बाद हमारे को अन्마ंग पर सुद्धा यहा यहाँ इन बाद में, यहाँ लिखते हैं-ध और सी एज बाद वॉड़के वादे हैं, ड virt에 रवटके लिखते हैंगे आईडी लिख देंगे नेम, सिटी, जैंडर एंड एज हम यहाँ पर यह सब कुछ टाइप कर दिया है अब यहाँ पर हम इसको एज लिख देंगे और यहाँ पर इमेल इंजर्ट कर देंगे इसको हम सेफ कर लेंगे और फिर यहाँ पर हमने कॉमेंट कर दिया इन दोनों को और अब हम देखेंगे कि किस तरह से हम यहाँ पर शो होगा यानि यह अब हमारे पास एक टेबल की फॉर्म में सब कुछ शो हो रहा है आईडी हमारे पास आ रहा है, नेम सब यूजर्स के इमेल आ रहे हैं, उनके सीटी, जैंडर और एज हमारे पास शो हो रही है अब जो हमने नेक्स्ट जो चीज़ देखनी है, वो है हम सेलेक के थुरू किस तरह से डेटा ले लिया और उसको शो करा दिया अब जो हमने नेक्स्ट चीज़ देखनी है, वो है अपडेट अपडेट के लिए अगीन से हमें फॉर्म लगाना पड़ेगा, और अपडेट के लिए हम इसी फॉर्म को यूज़ कर लेते हैं हम यहाँ एक न्यू फील्ड बना लेते हैं आईडी टू अपडेट यह हमने अपनी फील्ड का नाम रख दिया है इन्पुट टाइप टेक्स्ट नेम हमारे पास इसका आईडी रख लेते हैं इसको हम रिफ्रेश कराकर देखिए यह तो हमारे पास आईडी टू अपडेट आ गया अब हम इसको यहाँ पर इसलिए रखा है कि यूजर का जो डेटा हमारे पास अपडेट कराना होता है तो उस यूजर का आईडी हम यहाँ पर लिख देंगे तो हम जो सेकंड यूजर जो है तो आईडी टू जिसका है हम उसको सीटी चेंज करना है तो अब हम यहाँ पर उसकी आईडी लिखतेंगे और इसकी इनफोमेशन यहाँ पर प्रोवाइड कर देंगे और इसके बाद सम्मिट करा देंगे तो हमारे पास उसके जो डेटा हमने चेंज कराना था वह चेंज हो जाएगा ट्राइ करके देखते हैं इसको अगर डेट की क्यूरी भी तब ही चलेगी अपडेट की जब हम उसको सम्मिट करांगे अदर्वाइस वह एक्जिक्यूट हो जाएगी अपडेट की क्यूरी के हम आपस सेंटेक्स यह है कि हम अपडेट लिखेंगे टेबल नेम लिखेंगे डेमो अंडर्सकोर यूजर या मापा टेबल नेम है जो भी उसके बाद हमने कॉलम चेंज करना है वो कॉलम का नेम लिखेंगे suppose अगर हमने city चेंज करना है तो यहाँ पर हम city लिखतेंगे equals to city में हमारे पास donor city तो उसके बाद हम id equals to जो भी user हमें id दे रहा है वो हम यहाँ पर input करेंगे dollar id तो dollar id का जो variable है वो हम यहाँ पर implement हमने नहीं किया क्योंकि हमने new field add की है id equal to dollar अब इसको भी हमने mysqli query के function के through हमने इसको execute करके चेक करना है कि यह हमारे पास किस तरह से work कर रहा है तो अब हम सिर्फ सिटी के लिए किसी भी किसी subject कर यूज कर रहे हैं जो बाकी की fields है हमारे पास उन्हें हम अभी ignore करेंगे इसको हम री लोड करके देखेंगे हमारे पास इस नमबर टू का जो city हम अपा लाहूर उसको हम यहां पे input करा देंगे उसको हम पिशावर रखना चाहरे हैं हम उसका उसके साथ exchange करना चाहरे हैं हम उसको submit करेंगे तो क्यूंकि उससे हमने gender का हमने उसके explanation नहीं दी तो हम आप यह notification आगया है हम यह देखें हमारे पाइधा यहां उसका जो city है वह पिशावर हो चुका है पहले हमारा यहां सीटी लहौर था प्रिशावर नहीं चेंज करते हैं अब हम इसको data बेस में ने चेंज हो चुका है तो जो हम अपड़ीट के query हैं वह किस तरह से हमने उसको successfully check कर किस तरह से हम किसी भी अपनी लुजा On अगर हम सब़से प्रैटा चेंज कराना चाहरे हैं तो उसके लिए हमें क्या करना होगा सब कि सब जो मारे पास चीज़े हैं यह सारी कि सारी चीज़े हम रहां यहां पर लिख लेंगे नेम इक्विल्स डॉलर नेम कि आप यहाँ वे अपना नेम भी चेंज कर सकते हैं इसके बाद हमारे में नेम के बाद है हमारे पास इमेल इमेल के बाद हमारे पास सिटी है जो के हम औरेडी चेंज कर चुके हैं उसके बाद हमारे पास जेंडर है और इसके बाद हमारे पास एज और इसके बाद हमारे पास एज है नेम इमेल सिटी जेंडर एज क्या हम इन में से कोई भी चीज अपडेट करवा सकते हैं अब हम यहां पर इसको तो जो हमाई थर्ड पे है फात्मा उसका नेम हम चेंज करना चाहेंगी हम उसका नेम यहां पर रुबाब रखना चाहरे हैं इमेल आईडी हम रुबाब एड़ दा रेट याहू सिटी में हम इसका नाम रख लेते हैं सर गोदा और जैंडर हम फीमेल ही रखेंगे और एज में हम इसको कर देते हैं इसको जब हम सब्मिट कराएंगे और इसके बाद हम रिफ्रेश करेंगे उसे तो यह देखें हम आप थार्ड पर जो अब फातिमा थी उसकी टोटल जो इन्फोर्मेशन है हम आप वह सारी की सारी चेंज हो चुकी है पहले हमने सिफ यह देखा था कि सिट्टी को चेंज हिया था लेकिन ओवर ओल अगर हमने सारी के सारी इन्फोर्मेशन चेंज करनी है तो वह भी हम इस तरह से कर सकते हैं अब हम देख लेते हैं कि हमारे पर डिलीट की क्वेरी जो है अगर हमने किसी इंसर्ट को डिलीट करना चाहें तो वह किस तरह से कर सकते हैं उसके लिए भी हम यही करते हैं कि इसी फॉर्म को हम थोड़ा सा मॉडिफाय कर लेंगे इसको हमने कॉमेंट कर दिया है आईडी टू डिलीट यूजर यहां पर हम उसे यूजर का आईडी देंगे जिसको हमने डिलीट करना है इस क्वेरी को हम कॉमेंट करके डिलीट की क्वेरी को यहां पर हम लिख देंगे डॉलर डिलीट क्वेरी इस इक्वल टू डिलीट फ्रॉम टेबल का नेम जो हमारे पास है डेमो अंडर्सकोर यूजर वेर आईडी इक्वल्स डॉलर आईडी अगर यहां वेर की स्टेट्मेंट या कंडिशन नहीं लगाएंगे तो हम आप जितने भी यूजर्स हैं उनके सब के फॉर्म डिलीट हो जाएंगे तो हम यहां पे इसकी वेर की कंडिशन लगानी पड़ेगी कि हम स्पेसिफिकली इसी यूजर को डिलीट करना चाहते हैं यहां भी हमने एक क्वेरी पास कर दी उसके बाद हमने फॉर्म डिफरेश किया तो अगर हम को यूजर डिलीट करना चाह रहे हैं तो सपोस हम यूजर वां डिलीट करना चाह रहे हैं आप हम यहां पे इसको सब्मेट करेंगे पेज को डिफरेश किया हमने तो हमारे पर जो फर्स अबएrh का यूजर था वो डिलीट हो चुका है बाकी जो दोनों है वा हमें यूजर हो रहे हैं इस तरह से हम डिलीट की क्वेरी को यूजर कर सकते हैं इस तरह आहा हम देखा कि हम इसको बी सver backyard कर सकते हैं अब हम एक और चीज ट्राइकर करके देखते हैं कि हम multiple entries किस तरह से delete कर सकते हैं यह हमारे पास इंजर्ट जो रोस हैं वो इंजर्ट हो चुकी है हम इन्हीं रोस की against देखेंगे कि हम बिलेat करना हों और यहां पर हमारे पर देखेंगे हमारे पने total six rows हमारे इंजर्ट हो चुकी हैं आइदी-प्राइ भी देने कि हमारे कौन सी है अगर हमने multiple IDs को delete करना चाह रहे हैं या multiple users को delete करना चाह रहे हैं तो हम उसके लिए multiple IDs की जरूरत होगी इस तरह से हम id1 और id2 के नाम से इसको मियाँ पर use कर लेते हैं और id इकल्स डॉलर id2 यह हमारा variable हम यहाँ पर नहीं लिखा इसको हम create कर देते हैं यहाँ पर id1 और यह यहाँ पर id1 और id2 यहाँ पर हम लिख देंगे id2 पेज को हमने रिफ्रेश कर दिया तो आपने देख लिए हमारे पर यहाँ आईडी आ गई हैं अगर हम चाहरे हैं किसी थर्ट नम्बर पर हमारे जो आईडी है जो यूजर नेम है और जो फिफ्ट नम्बर पर हमारा यूजर हैं इन दो यूजर को हम डिलीट कर दें तो हम हमने इसको सब्मिट करातिया और हमारे पर नम्बर पर अन्डिफाइन का एरर है तो हम देखते हैं हम इसको रिफ्रेश करेंगे तो हमारे पास थ्री और फाइव कि हमारे पास दो यूजर हमने हमने इसको रिफ्रेश कराए तो हम आपर देख सकते हैं अब दू थ्री और फाइव जो हम आपर डिलीट हो चुके हैं अगर हमने यहां पर वेर की कंडिशन यूजर नहीं करते तो इसका क्या इंपक्ट होगा फिर इससे मापर यह होगा कि जितने भी हमारे पास यूजर होंगे डेटा होगा हमारे पास रिकॉर्स पड़े होंगे हमारे पास वो सब के सब डिलीट हो जाएंगे अगर हम वेर की कंडिशन को यूजर नहीं करते सबसे पहले हमने देखा कि माई एस की बालाए का किनिक्शन किस तरह से बनाते हैं हमने आज की लेक्शन में यह देखा उस कनिक्शन को यूजर करते हुए हमने डेटा किस तरह से रिट्रीव करते हैं data retrieve किस तरह से कर सकते हैं कि हम insert, delete, select, update ये सारे queries को use करते हैं बेसिकली हम जो भी application बनाते हैं तो हम ये sharp functions को ही use करते हैं या तो हम कोई चीज अड़ करते हैं या कोई चीज हम वहां से delete करते हैं या उस चीज के अंदर कोई alternation करते हैं कुछ चीज अपडेट कर रहे होते हैं या फिर हम लोग कुछ भी हम आपा data होता है उस data में से show करा रहे होते हैं हम उसको select कहते हैं तो हमारे पर basically यही चार्च चीज जो होती हैं वो हम इसको thread भी कहते हैं मतलब C for create, R for read, U for update and D for delete हम इसको thread भी कह सकते हैं हम short format कि हम आपा जो thread है वो हमने बनाना है एक thread application है जो हमने इन four functions की यूज करते हुए बनानी है उसके लावा जो queries हैं हमारे पास उनमें multiple चीज़े हैं कि हम sorting में कर सकते हैं कि हम जो भी data show करा रहे हैं जो भी हम data यहां से show करवा रहे हैं उसको असेंडिंग show कराना चाहरे हैं यह डिसेंडिंग show कराना चाहरे हैं लूप बाई की जो कुछ हमारे पास पर कुई होती हैं और कुछ इस तरह से होता है कि हमारे जो functions होते हैं जैसे कि sum का function, current का function, average का function इस तरह से हम advanced level की functions को use करते हुए वह बहुत जादा complicated हो जाती है और बहुत जादा comprehensive हो जाती है हमने आज जो देखा है उसमें just overview था हमारे पास कि एक initiate in class लेने के लिए कि हम आज की चीज़ें देखी है advanced level पर हम बहुत जादा complicated चीज़ें आसे हैं हमारे पर comprehensive चीज़ें आ जाती है हमें mySQLi query का function हम्ने यहांसे देख लिया कि किस तरह से हम arguments करते है किसदर से argument आरहे होते हैं यह किस तरह से काम करता है अगर हम कोई चीज़ अपडेइट रिवा डिलीट करते हैं जैसे हमने select किया था वहांपे हमां ने वहां वहां पर देखा था कि MySQLi का रोज का फंक्शन था उसी तरह से हम देखेंगे कि जब हम डेटा को इंसर्ट करेंगे तो हम तो इस चीज को हम इस चीज को कन्फर्म कर सकते हैं कि हमारे पास जो डेटा इंसर्ट हमने किया है वो वाकी हमापा इंसर्ट हुआ है यह नहीं अगर इंसर्ट होता है जब तो हमाई MySQLi का ही एक फंक्शन होता है कि जो इसका फंक्शन है वो कहता है कि हमापा जो नहीं रोज इंसर्ट हुई है वो उसकी आईडिया में रिटान कर देता है कि जो आपने आईडी नहीं इंसर्ट किया है वो इस आईडी पर इंसर्ट हो चुकी ह ताकि यानि कि successfully वो हमारे पास result हमें मिल चुके हैं अगर हम उसको delete करते हैं या update करते हैं तो mysql effect का एक function है जो हमें ये बताता है कि किस तरह कितनी रोज हैं हमारे पाजो effect हुई है क्योंकि जब हम delete कर रहे थे users को तो हमने एक users को delete किया तो mysql effect ने एक detect करेगा कि आपका जो एक रोज है वो effect हुई है जब हमने multiple users को delete कर किया तो जितने भी हमारे पास टेबल पे data पढ़ी हुई थी और रोज पढ़ी हुई थी और इनिशेशन के बाद हमारे पढ़ी हुई थी वो four rows पढ़ी हुई थी वो mysql effected का जो function है उसने four return करेगा इस तरह से अगर हम कुछ चीज अपटेट कर रहे हुँगे कि अगर हमने multiple users के data को update किया है तो उनके जो भी data है वो उतनी rows effect होंगी और वो उतना ही number of rows जो है वो हमारे पास count होगा वो हमें return करेगा mysql i affected rows का जो function है वो हमें बता रहा होगा कि हमने इतनी update की है या इतनी delete की है इसके इलावा जो चीज़ है वो ये है कि जब हम कोई application बनाते हैं अभी तो हमने form को एक ऐसे एक roughly से लेके चले थे कि जो हम next application बनाएगे वहाँ पे हम एक proper एक पूरा environment होगा कि अगर हम update करना चाहरे हैं अगर हम उस user की information को table मनाया है उस table के सामने हर user का एक update का बटन होगा और उस update की बटन के उपर जाकर हम उस next form तक नहमें लेकर जाएगा और उस form के अंदर हम जो तमाम data है वो pre-populated होगा already filled होगा हमारे पास वो form और उसी user का data वहां पे फिल होगा और उस user का data जो हमारे पास उसको हम update करेंगे और जो भी changes हमारे पास आएगी वो हमारे पास same हो जाएगी इसी तरह से वो ही user का data है हमारे पास वो शो होगा यहाँ पे और हमारे table के सामने update का delete का बटन होगा और one by one row by row हम users को delete भी कर सकते हैं कि जिस भी user का हम delete को करना चाहिए उसके row पे delete के बटन पे क्लिक करेंगे और उस application से वो delete हो जाएगा और अगर उसको वहां से delete हो जाएगा तो understood सी बात है कि वो हमारे डेटाबेस से भी delete हो जाएगा तो यह सब चीजे जो हम application जब एक proper बनाएंगे तो अब तब हम वहां पे देखेंगे अब हमने यहां पे कुछ और functions है PHP functions for data retrieval कि data को retrieve करते हैं तो हमारे पास जो functions हैं जैसे कि आज हमने देखा हमने SQL है Fetch Association का यह जो हमारे पर function है हमने डीटेल से देखा हमने इसको क्या देखा की क्या करता है यह एक record लेका आता है कि हमारे पास जो fetch associated हो वो तमाम records को लेके आता है MySQLi data sequence जो है हमारे पास वो हमारे पास एक specified row देता है हमारे पास जो भी हमारे पास data fetches होता है हमारे पास उसकी four rows अगर हमारे पास आ रही है तो यहाँ पे हमारे पास यह होगा कि हम उसकी position में three लिखेंगे तो वो third row पर pointer है वो चला जाएगा पहले बारे जो दो होंगे वो skip हो जाएगे और इस तरह से my as के बारे लाए fetch array का जो हमारे पास function है यह हमारे पास यह क्या करता है हमारे पास यह एक row जो है array जो है वो हमें देता है या तो ब इंडेक्स होगी या एससियेटिव होगी या हो सकता है दोनों यह हमारे पास एक argument के हमारे पर depend करता है अगर हमने my asqueali associate किया है तो associate हो जाएगा अगर हमने MySQL अनम लिया है तो Numeric Array हमारे पास नहीं होगी, Index Array होगी अगर हमने MySQL बोथ लिया है तो दोनों की दोनों Arrays जो हैंगी, वो हमापस मिल रही होगी यानि Index भी और Associated भी और अगर हमने कोई Pass इनमें से नहीं करते हैं MySQL फेच असूसियेशन यहां पर ही लिख देते हैं तो क्या होगा, कि हमारे पास जो Associated Array होगी, वही रिटन होगी और हमने इसको Retreat से देखा कि वो किस तरह से Associated Array को हमने किस तरह से Manipulate करके डेटा को शो कराया MySQL फेच लेंस जो है, वो उसकी जो भी लेंस होगी वो हमारे पास सब दे रहा होगा, फेच करके दे रहा होगा MySQL फेच रो क्या करता है? वो एक सिंगल कॉलन जो है हमारे पाँ रिटन करता है वो सारे के सारे जो रिटन्स होते हैं वो हमें रिटन्स कर रहा होते है तमाम एसोसेटिव में तमाम रिकॉर्ड्स होते हैं और वन बाई वन हम उसमें से रिट्रीव कर सकते हैं वन बाई वन हम उसमें से देख सकते हैं लेकिन जो हमारे पाँ फेच रो है यह हमारे पाँ सिर्फ एक रिकॉर्ड देता है तो next जो हम देखेंगी हो next ये है कि हम application बेसे इसको ट्रेट की बेस पे हम इसको डिलीट, update की बेस बेस्सकों देखेंगे किस तरह से हम application बना सकते है वो हम next lecture में देखेंगे आज के लेक्चर हमारे यहां पे एंड होता है इंशाला आपसे मुलाकात होगी नेक्स लेक्चर में तब तक के लिए अलाहाफिज